Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे New International Economic Order के बारे में। New International Economic Order. अब देखिए ये जो नियो है, ठीक है, New International Economic Order, ये क्या चीज है, ठीक। अब इसकी आज रिलेवेंस कितनी है कितनी नहीं है वो एक डिबेटेबल इशू है। बाकी हम इसे किस कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं, हम इसे कंटेक्स्ट में पढ़ रहे हैं Cold War Era के। मतलब जो Cold War वाला टाइम पीरियड था, तो वहां पर देखा कि दो जो दो सुपर पावर्स थी उनके बीच में टसल चल रहा है। उस टसल में एक अल्टरनेटिव क्या निकल के आया था, नाम, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो था, तो नॉन अलाइन मूवमेंट क्या है कि एक नया अल्टरनेटिव निकल के आया था। तो वही जो नाम नेशंस थे, नाम कंट्रीज थी, उन्हीं की एक और then थी जो क्या थी, New International Economic Order. तो ये क्या चीज थी वो समझते देखो। तो नाम countries, a majority of them were categorized as the least developed countries, ठीक है। अब ये जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज थी तो अधिकतर क्या है कि जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे ना, तो उन्हें आज़ादी तो मिल गई थी, लेकिन आज़ादी सही मायने में नहीं मिली थी। क्यों? क्योंकि ड्यूरिंग the colonial period जब वो गुलाम थे तब उस समय उनका क्या हुआ, बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हुआ। वो जो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हुआ तो उस एक्सप्लॉयटेशन में क्या होता है कि वो जो सारे देश जो नए नए आज़ादी मिल रही थी, they were considered as the least developed countries, ठीक है, वो उनका डेवलपमेंट बहुत कम था। अब जब लीस्ट डेवलपमेंट कंट्रीज थी, ये सारी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज एक साथ मिलती है, एक साथ मिलकर नॉन अलाइन मूवमेंट का पार्ट बनती है ना, तो उन्हें ये आइडिया भी आया कि जब हम वर्ल्ड में जो बाइपोलैरिटी का चैलेंज है उसे टैकल कर सकते हैं तो हमारी अपनी समस्याओं को भी तो मिलकर टैकल कर सकते हैं, ठीक है। तो the challenge for most of the non aligned nations was to was to be more developed economically and to lift their people out of poverty. ये चीज समझ में आई है ना। तो जितनी भी नॉन अलाइंड कंट्रीज थी जो कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की कैटेगरी में आ रही थी, उनके सामने पहला चैलेंज ही यही था कि वो अपने आप को डेवलप करें और उनकी पॉपुलेशन को पॉवर्टी से बाहर निकालें। अब अगर आप इस पे भी सोच रहे हो कि ऐसा क्यों, तो ये कोई पूछने वाली बात नहीं है। हर नेशन की एक एस्पिरेशन क्या होती है, हर नेशन की एस्पिरेशन यही होती है कि वो डेवलप हो, ठीक है। तो और वो डेवलप हो उस कंटेक्स्ट में सारी जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे, जो नॉन अलाइंड मूवमेंट का पार्ट थे, उन्होंने अपने प्रायोरिटी सेट करे कि क्या उनको अपनी इकोनॉमी को डेवलप करना है, अपनी पॉपुलेशन को पॉवर्टी से बाहर निकालना है, ठीक है। तो और मतलब अगर आप पूछ भी लिया जाए कि why they desired to bring their people out of poverty, तो उसमें हम लिख सकते हैं कि economic development was also vital for independence of the new countries. देखो ऐसे तो इंडिपेंडेंस मिल गई उन्हें आज, लेकिन अगर वो इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट नहीं होंगे ना, आप पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस ले चुके हो लेकिन आप इकोनॉमिकली इंडिपेंडेंट नहीं हो, तो क्या होगा कि कल को आपको अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए किसी और के ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा। तो जो नॉन अलाइंड कंट्रीज, जो न्यूली डिकोलोनाइज कंट्रीज थी, उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज था कि आज़ादी ऐसे मिल गई है कि हाँ पॉलिटिकली आपको फ्रीडम मिल गई है, पॉलिटिकल इंडिपेंडेंस मिल गई है, लेकिन इकोनॉमिकली भी अपने आप को डेवलप करना होगा। इसे हम इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस के कंटेक्स्ट में भी देख सकते हैं, तो वो भी बहुत ज्यादा जरूरी थी, ठीक है। तो economic development was also vital for independence of new countries. Without sustain development a country could not be truly free, ठीक है। वही चीज बताई गई कि सस्टेन डेवलपमेंट नहीं होगा, लोग गरीबी के नीचे जी रहे हैं, मतलब जो पॉवर्टी लाइन है गरीबी रेखा के नीचे जी रहे हैं, तो वो आपका विकास किस तरह का, ठीक है, आप आजाद नहीं हो। तो उस कंटेक्स्ट में उनको अपने आप को इकोनॉमिकली भी डेवलप करना था, फाइन। तो it would remain dependent on the richer countries including the colonial powers from which political freedom has had been achieved. तो अगर इकोनॉमिकली डेवलप्ड नहीं होंगे, इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं होगा, तो अल्टीमेटली घूम के बाद वही आ जाएगी। जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे, जो न्यूली डिकोलोनाइज्ड नेशंस थे, ये जो नॉन अलाइन्ड कंट्रीज थी, इन्हें अपने जो कॉलोनियल मास्टर्स थे पहले, उनसे आजादी मिलने के बावजूद भी उनके ऊपर डिपेंडेंट होना पड़ेगा मदद के लिए। तो इन सारी समस्याओं का समाधान क्या दिख रहा था पता है कि जो उन्होंने पॉलिटिकली एम्पावरमेंट किया है ना अपना वर्ल्ड पॉलिटिक्स में, जैसे एक जो बायपोलरिटी का चैलेंज था उसको ओवरकम किया, तो वैसे ही इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस की जो उनके सामने चैलेंज थी उसे भी वो ओवरकम कर सकते थे, ठीक है। Therefore the idea of new international economic order, new international economic order was proposed by the non aligned countries. ये चीज ध्यान रखना है। न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर जो है, तो आपने अपनी छोटी क्लासेस में भी कहीं इसका जिक्र पाया होगा। तो ये अल्टरनेट, मतलब ये अगर इसको इन शॉर्ट समझाया जाए तो it was an alternative model of the western imperialism, ठीक है। जो वेस्टर्न इंपीरियलिज्म था या फिर वेस्टर्न इकोनॉमिक डोमिनेंस थी, उसका एक alternative model third world countries ने प्रेजेंट किया, ठीक है, कि हम भी अपने अपनी इकोनॉमी को अपने हिसाब से डेवलप कर सकें, ठीक। यहां तक चीज समझ में आई है। अब देखो न्यू इकोनॉमिक इंटरनेशनल ऑर्डर की जो सोच थी ना, इसने और जोर कब पकड़ा पता है, और जोर कब पकड़ा, तो जो United Nations Conference on Trade and Development, ठीक है, यूएनसीटीएडी जो था, तो इस कॉन्फ्रेंस में पता है क्या आउटकम निकल के आया, तो United Nations Conference on Trade and Development brought out a report in 1972 entitled towards the new trade policies for development, ठीक है। तो यूएन ने अपनी रिपोर्ट निकाली, उसमें बताया कि नई ट्रेड पॉलिसीज क्या होना चाहिए डेवलपमेंट के लिए। अब देखो यूएन डेवलपमेंट की जब बात करता है ना, तो यूएन कॉम्प्रिहेंसिवली सोचता है कि वर्ल्ड वाइड कैसे डेवलपमेंट हो। अब वर्ल्ड वाइड कैसे डेवलपमेंट हो, तो यूएन ने जो अपनी रिपोर्ट निकाली 1972 में, ठीक है, इस रिपोर्ट में क्या था, the report proposed a reform of the global trading system so as to, ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन ने ऑब्जर्व किया कि ग्लोबल लेवल पे रिफॉर्म की जरूरत है। किस चीज में, ग्लोबल लेवल में, ग्लोबल लेवल पे वर्ल्ड ट्रेडिंग सिस्टम में रिफॉर्म की जरूरत है। क्यों? क्योंकि वर्ल्ड ट्रेडिंग सिस्टम इस तरह से चल रहा है कि एडवांटेज जो है तो डेवलप्ड कंट्रीज जो है वो ज्यादा एडवांटेज ले रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज जो उनके पास में उतना एडवांटेज नहीं मिल पाता है, ठीक है। ये यूएन ने ऑब्जर्व किया। तो अब यूएन ने क्या रिकमेंडेशंस दी, अगर यूएन रिपोर्ट की हम बात करते हैं, ठीक है, 1972 की, तो जो यूएनसीटीएडी रिपोर्ट थी, ठीक, इस रिपोर्ट के आउटकम क्या निकल के आए, तो give the least developed countries control over their natural resources exploited by the developed western countries. ठीक है, तो देखो अच्छे से समझना इस चीज को कि जो रिपोर्ट प्रपोज की गई थी तो उसने ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम में कमियाँ ढूंढी और वो कमियों को ढूँढने के बाद में, उन कमियों को ऑब्जर्व करने के बाद में ये लिमिटेशंस थी, इन लिमिटेशंस को ऑब्जर्व करने के बाद में क्या रिकमेंडेशन निकलती कि मतलब कैसे इस अनइक्वल ग्लोबल ट्रेडिंग सिस्टम से ऊपर उठा जा सकता है। यूएन क्या कहती है कि जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं, ठीक है, जो न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर बनाने की बात कर रही है, इन लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को क्या दिया जाना चाहिए, उनके रिसोर्सेज के ऊपर खुद कंट्रोल मिलना चाहिए। मतलब कि जैसे लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की बात करते हैं, अफ्रीकन कंट्रीज है कुछ, तो उन अफ्रीकन कंट्रीज को उनके रिसोर्सेज खुद दे दिया जाए। अफ्रीका में सोना है, चांदी है, मतलब बहुत सारे मिनरल्स हैं, लेकिन वो मिनरल्स जो है तो वो कौन एक्सट्रैक्ट कर रहा है, तो वेस्टर्न कंट्रीज एक्सट्रैक्ट कर रही है। तो यूएन की ये रिपोर्ट क्या कहती है, कहती है कि उनके जो रिसोर्सेज है उसका अधिकार उनको खुद दे दो, क्योंकि वो अपने रिसोर्सेज का इस्तेमाल करेंगे तभी तो ग्रो कर पाएँगे। आया समझ में? तो उन्हें कहा गया है कि उनके रिसोर्सेज का इस्तेमाल उन्हें खुद करने दो, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को, ठीक है, least developed countries who were the part of non aligned movement. Fine. फिर क्या है, obtained access to western market so that the least developed countries, uh, least developed countries could sell their products and therefore make trade more beneficial for the poorer countries. अब क्या होता है पता है, एक चीज ये भी समझना कि जो डेवलप्ड कंट्रीज होती है ना, वो डेवलप्ड कंट्रीज क्या करती है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज जो होती है, लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को एक मार्केट की तरह इस्तेमाल करती है कि हाँ भैया हमने टोपी बनाई है तो हम टोपी हमारे लोगों को तो सबको पहना दी हमने, ठीक है, अब टोपी किसको बेचेंगे, तो अब टोपी लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज के लोगों को पहुंचाया जाएगा। और ये आज से कल से नहीं चल रहा है, ये बहुत पुराने समय से जब, अ, British colonial forces, imperialist forces colonies बना रही थी वर्ल्ड में, तब से सिस्टम चल रहा है ये, ठीक है। और होता क्या है कि बदले में जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज है वो अगर अपने प्रोडक्ट्स पहुँचाने की बात करती है ना, वो सोचती है कि चलो हमने भी क्या करा है, हमने भी कुछ प्रोडक्ट बनाया है, आप टोपी बना रहे हो तो हमने, हमने भी एक टोपी बनाई है, हमारी टोपी भी खरीद के देखो। लेकिन क्या होता है, डेवलप्ड कंट्रीज जो रहती है तो डेवलप्ड कंट्रीज अपना मार्केट जो अपने मार्केट की एक्सेस नहीं देती लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को। और इस तरह का जो ट्रेडिंग सिस्टम था इसको ऑब्जर्व करा किसने, यूनाइटेड नेशन ने, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट में यह भी कहा कि डेवलप्ड कंट्रीज को अपने मार्केट को ओपन करना पड़ेगा, ठीक है, obtain access to western markets, मतलब लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को कहां एक्सेस मिलना चाहिए, वेस्टर्न मार्केट की एक्सेस मिलना चाहिए, ताकि वो अपने प्रोडक्ट बेच के जो कह सकते हैं कुछ बेनिफिट्स जो है वो पुअरर कंट्रीज को भी मिल सके, ठीक है। फिर क्या है, reduce the cost of technology from the western countries. Western countries से ये कहा गया जो डेवलप्ड कंट्रीज है कि भैया अब आप तो ग्रो कर चुके हो, आपके पास टेक्नोलॉजी है, सब कुछ है, आपको अपनी उस टेक्नोलॉजी की कॉस्ट को कम करना होगा ताकि उस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके जो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो भी ग्रो कर पाए, ठीक है, वो भी ग्रो कर पाए। फिर अगली चीज क्या है, provide the least developed countries with greater role in international economic institution. International economic institution जैसे क्या है, वर्ल्ड बैंक हो गया, ठीक है, वर्ल्ड बैंक के बाद में जैसे अगर देखोगे आईएमएफ हो गया, ठीक है, वर्ल्ड ट्रेड सेंटर्स हो गए, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन हो गया, तो डब्ल्यूटीओ वगैरह। तो इन सारे इंस्टीट्यूशंस में लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को एक ग्रेटर रोल मिले ताकि क्या हो कि वो अपने इंटरेस्ट को प्रेजेंट कर सके, अपने इंटरेस्ट के बारे में सोच सके, ठीक है। देखो कहानी अच्छे से समझ लेना, कंफ्यूजन होता है क्योंकि क्या होता है कि लीस्ट न्यू इकोनॉमिक ऑर्डर क्या है, तो जिस तरह से जो चैलेंज था बाइपोलैरिटी का उसको ओवरकम करते हुए जो न्यूली डीकोलोनाइज्ड नेशंस थे उन्होंने एक अल्टरनेटिव निकाला था। तो वैसे उनकी इकोनॉमिक कह सकते हैं कि सिचुएशन उतनी अच्छी नहीं थी, लीस्ट डेवलप्ड नेशंस थे सारे के सारे नॉन अलाइन मूवमेंट में, तो उन्होंने अपने आप को इकोनॉमिकली सशक्त करने के लिए, ठीक है, आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए उन्होंने एक न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर का अरेंजमेंट किया, ठीक है। और ये this was in consonance with the report of United Nations, ठीक है, United Nations Nations Conference on Trade and Development जो कॉन्फ्रेंस होती तो उसमें जो रिपोर्ट निकल के आती उसके साथ में कॉन्सोनेंस में थी, उसने भी मतलब यूएन रिपोर्ट ने भी ऑब्जर्व किया कि लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज को कुछ एडवांटेज दे, दिए जाना चाहिए, ठीक है। तो gradually the nature of non alignment change, तो जो नॉन अलाइनमेंट किस पर्सपेक्टिव के साथ स्टार्ट किया था, जैसे आप देखोगे कोल्ड वॉर पीरियड में जो सिचुएशन थी तो वो पावर राइवलरी से जुड़ी हुई ज्यादा थी, ठीक है। तो जिस कंटेक्स्ट में नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट स्टार्ट किया गया था ना, तो ग्रेजुअली उसका नेचर बदलता हुआ देखने को मिला। कैसे देखने को मिला नेचर बदलता हुआ? देखो तो अब क्या है, अब इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस जो है या फिर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है उसका मुद्दा भी नॉन अलाइन कंट्री के सामने रखा गया, ठीक है। It started to give greater importance to economic issues. तो जो अब जो नॉन अलाइन कंट्रीज थी जो स्टार्ट किस पर्सपेक्टिव के साथ में हुई थी, तो हमने आपको बताया था कि उसको नीटली प्रिसाइजली डिफाइन करना मुश्किल है कि इसका ऑब्जेक्टिव क्या है नॉन अलाइन कंट्रीज का। बाकी क्या ऑब्जेक्टिव नहीं है कि किसी भी एक अलायंस के साथ जाके नहीं जुड़ना है, ठीक है। तो पहले जो अलायंस पॉलिटिक्स जो थी या फिर कह सकते हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स में जो राइवलरी थी, पावर राइवलरी, उससे दूर रहना जो ऑब्जेक्टिव था, ठीक है, अब वो ऑब्जेक्टिव धीरे धीरे क्या है, इकोनॉमिक इश्यूज को भी इंपॉर्टेंस देने लगा। गलत कुछ नहीं था, इकोनॉमिक इश्यूज को भी इंपॉर्टेंस देने लगा। और फॉर इंस्टेंस जैसे यहाँ पे बताया गया है कि 1961 की जो कॉन्फ्रेंस थी, अब आपको एक होमवर्क देता हूं, अभी बताया पिछले वीडियोज में, 1961 की जो non alignment non align movement की जो मीटिंग हुई थी पहली, ठीक है, वो कहाँ हुई थी आप मुझे बताएंगे, ठीक है, कहाँ हुई थी, किसने लीड किया था, ये सारी चीजें कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे, आपको होमवर्क है, ठीक है। तो जो 1961 में जैसे जो फर्स्ट समिट, अच्छा यही लिखा है, ठीक है, फर्स्ट समिट जो बेलग्रेड में हुआ था, चलो कंट्री बताना, कंट्री बताना और लीडर कौन था ये बताना। तो 1961 की जो पहली समिट थी बेलग्रेड में, वहां पे इकोनॉमिक इश्यूज जो थे बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं थे। ये दर्शा रहा है कि कैसे जो नेचर है नॉन अलाइनमेंट का वो चेंज हुआ है, ठीक है। तो पहली मीटिंग में economic issues were not very important, ठीक है। By the mid nineteen seventies they had become the most important issues. और मिड नाइनटीन सेवेंटीज आते आते क्या होता है कि economic issues non align movement की जो मीटिंग्स होती थी, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट जो नेशंस थे नॉन अलाइंड, उनकी मीटिंग्स में ये जो इशू था इकोनॉमिक इशू, ये इंपॉर्टेंट हो गया। कब? नाइनटीन सेवेंटीज आते आते। तो ये दर्शाता है कि कैसे nature of non alignment changed, ठीक है। अब इसका इंपैक्ट क्या हुआ और ये भी समझना, इंपैक्ट ये भी हुआ कि नैम जो है, NAM became an economic pressure group. तो अब नैम एक तरह से एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप का काम करने लगा, जो सारे देश आपस में मिलकर वेस्टर्न इकोनॉमीज को प्रेशराइज कर सकते थे। कह सकते हैं वो इंस्टीट्यूशंस जो जैसे वर्ल्ड बैंक वगैरह, जो इंस्टीट्यूशंस क्या थे पहले वेस्टर्न इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करते थे, तो उन, उनके साथ में नेगोशिएट करने के लिए एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करने लगा नॉन अलाइन मूवमेंट, ठीक है। नाम नेशंस जो थे तो वो एक प्रेशर ग्रुप की तरह काम करने लगे। अब ये कितने सक्सेसफुल रहे उस चीज को भी समझो। देखो क्या होता है, बाय दी लेट 1980s, ठीक है, लेट 1980s का अगर आप टाइम पीरियड देखोगे तो इस टाइम पीरियड तक क्या होता है, however the neo initiatives had faded. क्यों? क्योंकि जो नियो के इनिशिएटिव्स थे, एक प्रेशर ग्रुप का काम कर रहा था ना, वो धीरे धीरे फेड होने लगे। कैसे? Mainly because of the stiff opposition from the developed countries who acted as a united group. अब क्या हो रहा है ना, तो जैसे ब्रिटन वुड्स वगैरह ये देखोगे इंस्टीट्यूशन जो थे, तो अब सारे डेवलप्ड नेशंस जो थे, डेवलप्ड नेशंस अब एक साथ आ गए, समझना, हाँ, डेवलप्ड नेशंस एक साथ आ गए। और जो, जो लीस्ट डेवलप्ड नेशंस का ऑब्जेक्टिव था कि हम भी एक साथ आके एक प्रेशर ग्रुप बनाएंगे, इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप, तो अब क्या होता है कि डेवलप्ड नेशन का जो इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप था वो भारी दिख रहा था, ठीक है। तो by the late 1980s neo initiative had faded mainly because of the stiff opposition from the developed countries who acted as a unified group, while the non aligned countries struggle to maintain their unity in the face of this opposition, ठीक है। तो जो डेवलप्ड कंट्रीज ने अपोजिशन किया, डेवलप्ड कंट्रीज के आगे कहाँ लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज की चलने वाली थी, तो इस तरह से लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज का जो ऑब्जेक्टिव था, उनका जो इंटरेस्ट था, वो धीरे धीरे फेड होने लगा, ठीक है। तो कहीं ना कहीं देखोगे तो इकोनॉमिकली हमेशा से ही डोमिनेट करती आई है डेवलप्ड कंट्रीज, आज भी वही डिबेट है, आज भी मतलब ये एक एवरग्रीन डिबेट टाइप से चलता रहता है, और ठीक है। बाकी हमने ये non, new international economic order वाला टॉपिक क्यों पढ़ा है, क्योंकि हम इसको कनेक्ट कर पाएंगे किसके साथ में, कि नॉन अलाइनमेंट, मूवमेंट जो था, नॉन अलाइन मूवमेंट जो था हमारा, तो उसका सिर्फ ऑब्जेक्टिव यहां तक सीमित नहीं था कि वो जो दो सुपर पावर्स के बीच में राइवलरी है उसका एक अल्टरनेटिव निकल के आएगा, ठीक है। उसने अपने इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को भी क्या किया, इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स को, अपने मेंबर्स के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को भी क्या किया, आगे की तरफ धकाया है और कोशिश की है कि वो इकोनॉमिक, एक इकोनॉमिक प्रेशर ग्रुप की तरह काम कर सके, ठीक है। अब देखो लास्ट टॉपिक हमारा क्या है, तो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में कि हर चैप्टर को आपको इंडिया के कंटेक्स्ट में पढ़ना है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, इंडिया और नॉन अलाइन मूवमेंट को समझेंगे, इंडिया और नाम को समझेंगे, क्या सिचुएशन रही है, ठीक है। तो I hope you enjoyed it, यहां तक आपको चीजें समझ में आई है। Magnet Brains पर किंडरगार्टन से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ सिस्टमेटिक वे में वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.